Hello दोस्तों, good morning to all of you and welcome to treasure of study. आज के इस वीडियो क्लास में हम 23 जून 2020 से करंट अफेयर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनेंगे उनको हम डिस्कस करेंगे और इसमें से स्टैटिक जीके के जितने और एक्स्ट्रा क्वेश्चंस बनेंगे उनको भी हम डिटेल में जानेंगे। आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें और वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको उसका जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले वीडियो लास्ट वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर, लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा था national institute of public finance and policy के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर था ऑप्शन बी, उर्जित आर पटेल को national institute of public finance and policy के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे कब मनाया गया है? तो अभी 21 जून को वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे मनाया गया था। इसे हर साल 21 जून को मनाया जाता है। I H O यानी इंटरनेशनल हाइड्रोग्राफिक ऑर्गेनाइजेशन इसे मनाता है। इस बार के वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे की थीम क्या थी? तो इस बार की थीम थी हाइड्रोग्राफी इनेबलिंग ऑटोनोमस टेक्नोलॉजी। क्या थी? Hydrography enabling autonomous technologies. अब इसका इतिहास के बारे में जानते हैं। I H O ने 2005 में हाइड्रोग्राफी दिवस को मनाने का निर्णय लिया था और उसके बाद से संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इस दिवस को मनाए जाने की घोषणा की थी। अच्छा, I H O इसे हर साल मनाता है, तो I H O का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? तो I H O का मुख्यालय है मोनाको में। प्रेजेंट टाइम पे I H O के जो महासचिव हैं वो है माथियास जोनास और इसकी स्थापना 1921 में हुई थी। अब ये इम्पोर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अभी तक जून में जितने भी इम्पोर्टेंट डे मनाए गए हैं वो मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। सबसे पहले 1 जून को मनाया गया था विश्व दुग्ध दिवस। उसके बाद 2 जून को मनाया गया था तेलंगाना राज्य स्थापना दिवस। 3 जून को मनाया गया था विश्व साइकिल दिवस। उसके बाद 4 जून को मनाया गया था international day of innocent children victim of aggression. उसके बाद 5 जून और 5 जून को मनाया गया था विश्व पर्यावरण दिवस। 6 जून को मनाया गया था संयुक्त राष्ट्र रूसी भाषा दिवस। 7 जून को इम्पोर्टेंट डे था विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस। 8 जून को था विश्व महासागरीय दिवस।
9 जून को मनाया गया था विश्व प्रत्यायन दिवस, इंग्लिश में बोलते हैं वर्ल्ड, वर्ल्ड एक्रेडिटेशन डे। उसके बाद आया था 12 जून और 12 जून को मनाया गया था world day against child labour. उसके बाद आया 13 जून, 13 जून को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता दिवस यानी वर्ल्ड एल्बिनिज्म डे। 14 जून को मनाया गया था वर्ल्ड ब्लड डोनर डे। 15 जून को मनाया गया था world elder abuse awareness day. उसके बाद आया था 18 जून और 18 जून को मनाया गया था सस्टेनेबल गैस्ट्रोनॉमी डे। उसके बाद 21 जून को इंटरनेशनल योग डे मनाया गया और वर्ल्ड म्यूजिक डे मनाया गया और अब 21 जून को ही वर्ल्ड हाइड्रोग्राफी डे भी मनाया गया। 21 जून को ये तीन इम्पोर्टेंट डे मनाए गए हैं, तीनों आपको याद रखने हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, हाल ही में एग्जिम बैंक ने किस देश की सरकार के लिए 20.10 मिलियन अमेरिकी डॉलर की राशि लाइन ऑफ क्रेडिट की है, एलओसी की है? तो अभी एग्जिम बैंक ने निकारागुआ गणराज्य के लिए 20.10 मिलियन अमेरिकी डॉलर की राशि लाइन ऑफ क्रेडिट की है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब इसने ये राशि की क्यों है? तो इसने निकारागुआ गणराज्य में एल्डो चावरिया अस्पताल के पुनर्निर्माण के लिए इसे विस्तारित किया है। बात है निकारागुआ की, तो निकारागुआ की कैपिटल है मानागुआ। इसकी जो मुद्रा है वो है निकारागुआ कोडोरबो, कोडोरबो इसकी मुद्रा है। ये राशि एग्जिम बैंक ने एलओसी की है। तो एग्जिम बैंक का हेडक्वार्टर है मुंबई में, स्थापना हुई थी 1982 में और प्रेजेंट टाइम पे इसके एमडी हैं David S Kinha. Question number 3 है, हाल ही में अमेरिकी सीनेट ने एनएसएफ के निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो अभी अमेरिकी सीनेट ने डॉक्टर सेतुरामन पंचनाथन को एनएसएफ के निदेशक के रूप में नियुक्त किया है। अब डॉक्टर सेतुरामन पंचनाथन अमेरिकी सीनेट के एनएसएफ के निदेशक बनाए गए हैं। ये एक भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक हैं और ये दूसरे ऐसे भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिक हैं जिन्हें इस पद पर नियुक्त किया गया है। इनसे पहले डॉक्टर शुभ्रा सुरेश को एनएसएफ के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया था। डॉक्टर शुभ्रा सुरेश अक्टूबर 2010 से मार्च 2013 तक एनएसएफ के निदेशक के रूप में सेवा देती रही थी। अब इन्हें बनाया गया है एनएसएफ के निदेशक के रूप में। तो एनएसएफ है क्या? तो जो एनएसएफ है यानी नेशनल साइंस फाउंडेशन, उसे 1950 में कांग्रेस के द्वारा एक स्वतंत्र संघीय एजेंसी के रूप में विकसित किया गया था। क्वेश्चन नंबर फोर है, हाल ही में किसने प्रवासी मजदूरों के लिए जॉब प्लेटफॉर्म विकसित करने के लिए एक पैनल का गठन किया है? तो अभी नीति आयोग ने प्रवासी मजदूरों के लिए जॉब प्लेटफॉर्म विकसित करने के लिए एक पैनल का गठन किया है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब ये पैनल का गठन किया है, इस पैनल में कौन-कौन शामिल होगा? तो इसमें नीति आयोग की तरफ से गूगल, माइक्रोसॉफ्ट और टेक महिंद्रा जैसी कंपनियों के शीर्ष अधिकारी इसमें शामिल होंगे। इस पैनल प्लेटफॉर्म को बनाने का उद्देश्य क्या है? तो इसे बनाने का उद्देश्य है जो ब्लू कॉलर श्रमिक होते हैं उनको अपनी भाषा और स्थान में नौकरी के अवसर मिल जाएं। यानी ये प्लेटफॉर्म ब्लू कॉलर श्रमिकों को अपनी भाषा और स्थान में नौकरी के अवसर खोजने में मदद करेगा। बनाया है नीति आयोग ने, तो नीति आयोग के बारे में जानते हैं। NITI Aayog exam point of view से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। नीति आयोग की जो स्थापना हुई थी वो 2015 में हुई थी। योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग को स्थापित किया गया था। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। जो भी भारत का उस टाइम का प्रधानमंत्री होगा वही नीति आयोग का अध्यक्ष होगा। इसलिए अभी नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अभी नीति आयोग के अध्यक्ष हैं। प्रेजेंट टाइम के इसके सीईओ कौन है? तो अमिताभ कांत नीति आयोग के सीईओ हैं। और इसके उपाध्यक्ष कौन है? तो राजीव कुमार नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, किस राज्य के पूर्व स्पिनर राजेंद्र गोयल का निधन हुआ है? तो हरियाणा के पूर्व स्पिनर थे राजेंद्र गोयल। इन्होंने हरियाणा की तरफ से एक सौ सत्तावन प्रथम श्रेणी मैच खेले थे। जो आप इमेज में देख रहे हैं ये हैं राजेंद्र गोयल। अच्छा, इनके बारे में जानते हैं तो इन्हें 2017 में बीसीसीआई की तरफ से CK Naidu life time achievement award दिया गया था और बीसीसीआई की राष्ट्रीय जूनियर समिति के ये अध्यक्ष भी बनाए गए थे। बात है हरियाणा की, तो मैप में देखिए ये है हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़। मुख्यमंत्री हैं मनोहर लाल खट्टर और गवर्नर हैं सत्यदेव नारायण आर्य। बाकी के जो हरियाणा के बारे में डिटेल है वो आप इस इमेज से स्क्रीनशॉट लेके पढ़ सकते हैं। मैंने सारे डिटेल इसमें ऐड की हुई हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में भारत के किस खिलाड़ी को आईटीएफ मेंस खिलाड़ी पैनल के सदस्य के रूप में शामिल किया गया है? तो अभी निकी पूनाचा को आईटीएफ मेंस खिलाड़ी पैनल के सदस्य के रूप में शामिल किया है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ के द्वारा ITF world tennis tour player panel के लिए खिलाड़ियों की एक सूची जारी की गई है और इस सूची में भारत के निकी पुनाचा को ITF world tour player men's panel में शामिल किया गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में श्री विद्याबेन का निधन हो गया है, वह कौन थी? तो श्री विद्याबेन शाह एक फेमस सामाजिक कार्यकर्ता थी। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। जो आप इमेज में देख रहे हैं ये हैं विद्याबेन शाह और इन्होंने 1940 में राजकोट में पहला बाल भवन बनाया था। बाल कल्याण के क्षेत्र में ये बहुत आगे थी। इन्हें उन्नीस सौ बानवे में नाइनटीन नाइन्टी टू में पद्म श्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में केंद्र सरकार ने पूर्वोत्तर राज्यों की स्वास्थ्य सेवाओं को बढ़ाने के लिए कितने करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो अभी केंद्र सरकार ने पूर्वोत्तर राज्यों की स्वास्थ्य सेवाओं के लिए 190 करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। डॉक हमारे प्रेजेंट टाइम के डॉक केंद्रीय मंत्री हैं डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इन्होंने इसकी घोषणा की है। पूर्वोत्तर राज्यों में असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर, सिक्किम, नागालैंड और त्रिपुरा, इन राज्यों के लिए ये 190 करोड़ रुपए की राशि दी गई है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, किस राज्य ने लॉकडाउन को 30 जून तक बढ़ा दिया है? तो अभी मिजोरम ने अपने यहाँ जो लॉकडाउन था उसे 30 जून तक के लिए बढ़ा दिया है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब ये बढ़ाया है मिजोरम ने, तो मैप में देखिए ये है मिजोरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में एडीबी ने वित्त वर्ष 2021 के लिए भारतीय अर्थव्यवस्था के कितने प्रतिशत संकुचन का अनुमान लगाया है? तो अभी एडीबी ने एक रिपोर्ट जारी की है और उसमें भारतीय अर्थव्यवस्था के चार प्रतिशत संकुचित रहने का अनुमान लगाया है एडीबी ने। तो ये थी आज की हमारी वीडियो। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.